इंश्योरेंस सेक्टर में पांच साल तक पचास हजार करोड़ रुपए सालाना पूंजी की जरूरत। भारत इस समय इंश्योरेंस बिजनेस में दुनिया का दसवां सबसे बड़ा बाजार है और वर्ष 2032 तक ये छठा सबसे बड़ा बाजार हो जाएगा। भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के प्रमुख देवाशीष पांडा ने शुक्रवार को कहा कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री को अगले पांच वर्षों में अपनी पहुंच को दोगुना करने के लिए प्रतिवर्ष पचास हजार करोड़ रुपए की पूंजी की जरूरत होगी। उन्होंने उद्योग मंडल सीआईआई के एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि कारोबारी समूहों को इंश्योरेंस सेक्टर में पूंजी लगाने के बारे में सोचना चाहिए। उन्होंने कहा कि जीवन बीमा कंपनियों के मामले में इक्विटी पर रिटर्न 14 प्रतिशत और जनरल बीमा कंपनियों के लिए 16 प्रतिशत है। वहीं शीर्ष पांच बीमा कंपनियों का इक्विटी पर मिलने वाला रिटर्न 20 प्रतिशत तक का है। इंश्योरेंस रेगुलेटर प्रमुख के मुताबिक इंश्योरेंस सेक्टर बेहद प्रतिस्पर्धी उद्योग है, जिसमें लगभग दो दर्जन लाइफ इंश्योरेंस कंपनियां और 30 से अधिक जनरल इंश्योरेंस कंपनियां सक्रिय हैं। वित्त वर्ष 2020-21 के अंत तक इंश्योरेंस की कुल पहुंच 4.2 प्रतिशत थी। भारतीय बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण के प्रमुख पांडा ने कहा कि अगर हमें इस पहुंच को दुगना करना है तो हर साल पचास हजार करोड़ रुपए की अतिरिक्त पूंजी डालने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी की मौजूदा वृद्धि दर, मुद्रास्फीति और पहुंच का विश्लेषण करने के बाद अतिरिक्त पूंजी जरूरत का अनुमान लगाया गया है। उन्होंने कहा कि मार्च के बाद अब इस बारे में बीमा कंपनियों के प्रमुखों के साथ चर्चा करेंगे। पांडा ने कहा कि हम इस देश में मौजूद कंपनियों और अपना पैसा लगाने की मंशा रखने वाले निवेशकों तक पहुंचना चाहेंगे। उन्होंने कहा कि लक्ष्य अगले पांच वर्षों में बीमा की पहुंच को दोगुना करना है। उन्होंने आज़ादी के सौ साल पूरा होने यानी वर्ष दो तक सभी का बीमा करने को संभव बताते हुए कहा कि इसके लिए क्रमिक विकास जारी रखना होगा। भारत इस समय बीमा कारोबार में दुनिया का दसवां सबसे बड़ा बाजार है। वर्ष 2032 तक छठा सबसे बड़ा बाजार हो जाएगा। एडा के प्रमुख ने कहा कि हमें बीमा के वितरण के तरीके पर नए सिरे से विचार करना होगा। उन्होंने बीमाकर्ताओं से लोगों की बदलती जरूरतों के अनुरूप पेश करने पर ध्यान देने को भी कहा है।